हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका आपके अपने यूट्यूब चैनल पे। दोस्तों, आज का ये जो वीडियो है वो पिछले वाले वीडियो का कुछ छोटा हुआ भाग है, जिसमें आपको रसायन विज्ञान के 2022 के क्वेश्चन हल कराए जा रहे थे। उसी के आगे, उसी के क्रम में पुनः आपको आगे हल कराया जा रहा है। तो देखिए, ये आज का वीडियो बहुत ही इम्पोर्टेंट है आपके लिए। ये देखिए, रसायन विज्ञान का ये पेपर है, तो ये पेपर आपके लिए बहुत ही उपयोगी है। चलिए बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। देखिए, ये क्वेश्चन आपका यहाँ था, आप चौथे का क्वेश्चन करना है आपको। निम्नलिखित सेल का सामान्यतः यानी दो सौ अट्ठानवे पॉइंट सिक्स, अट्ठानवे पॉइंट दो सौ अट्ठानवे केल्विन पर नष्ट समीकरण एवं ई एम एफ की गणना करना है आपको। खा खंड में बताया जा रहा है कि निम्न पर संक्षिप्त टिप्पणी लिखिए, और दूसरे में स्कंदन क्या है, और गा खंड है आपका प्रयोगशाला में एथिल एमीन बनाने की विधि का वर्णन कीजिए, संबंधित प्रक्रिया के साथ समीकरण भी दीजिए, एथिल एमीन से एसिटिक अम्ल कैसे प्राप्त करेंगे। ठीक है, तो ये आपका क्वेश्चन हल करना है। तो देखिए, ये इसका आंसर आपका ये है, ये दो सौ अट्ठानवे केल्विन पर आपका ये देखिए, ये M G two plus M N का जो ई एम एफ की गणना करके आपको दिया गया है वो आपका ये मान है। तो ई एम एफ आपको गणना करना है, तो एम एफ सेल बराबर ये zero point three four minus under bracket minus इतना इसको घटा देंगे, इतना पॉइंट आ जाएगा, और नेट समीकरण आपका ये बनेगा। ठीक है, ये आपका नेट समीकरण है, तो ये इसका मान इतना हो जाएगा। ठीक है, तो ये आपको ऐसे रख लेना है ताकि आपको दिक्कत ना पड़े। बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है आपका। ठीक है, ये देखिए अगले क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं हम लोग। ये देखिए क्वेश्चन करा है कि ब्राउनी गति क्या है, स्कंदन क्या है, इसका आपको आंसर देना है। तो देखिए ब्राउनी गति क्या है, ये देखिए ब्राउनी गति है आपकी। ब्राउनी गति कोलाइडी कणों के इस टेढ़ी मेढ़ी गति को ब्राउनी गति कहते हैं। ब्राउनी गति का मतलब होता है कि जिसका आकार पता न हो, जिग जैग स्टेट में जो होता है वो उसे ब्राउनी गति कहते हैं। कोलाइडी कणों के साथ साथ प्रक्षेपण माध्यम में अणुओं के टकराने के कारण उत्पन्न होती है। जैसे जैसे कणों का आकार तथा प्रक्षेपण माध्यम में सान्यता बढ़ती जाती है यह प्रभाव भी कम होता जाता है। ब्राउनी गति धीमी होती जाती है, अंत में प्रक्षिप्त कण बड़े होकर के निलंबन कणों के समान हो जाते हैं और ब्राउनी गति प्रदर्शित नहीं करते हैं। ठीक है, अगला क्वेश्चन आपसे कह रहा है कि स्कंदन क्या है, तो ये देखिए आपका स्कंदन।
ये आपका स्कंदन है। कोलाइडी कणों के विद्युत अपघट्य की सूक्ष्म मात्रा में की उपस्थिति में सम आयनों को अधिवेशित कराने के कारण इन पर धन अथवा ऋण आवेश होता है। समान विद्युत आवेश के कण, समान विद्युत आवेश के कारण ये दूर दूर रहते हैं, जिससे कोलाइडी तंत्र अस्थायी होता है। इन कणों पर लगने वाला गुरुत्वाकर्षण बल बहुत सूक्ष्म होता है तथा इसी कारण गुरुत्वाकर्षण बल के प्रभाव से भी ये कण नीचे बैठ जाते हैं। ठीक है, फिर बताया गया जब इन कणों पर आवेश किसी भी कारण से समाप्त हो जाता है तो ये कण परस्पर टकरा करके अपने टकरा कर बड़े कण बना लेते हैं तथा अवक्षेपित होकर के नीचे बैठ जाते हैं। यह प्रक्रम स्कंदन या अवक्षेपण कहलाता है। ठीक है, यह आपका रिएक्शन है। ठीक है, सिल्वर आयोडाइड्स ये जी प्लस से जब क्रिया कराता है ये सिल्वर आयोडाइड बनता है। ये क्रिया आपको याद करनी होगी। ठीक है, चलिए अगले क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। प्रयोगशाला में एथिलेमीन बनाने की विधि का वर्णन कीजिए, संबंधित अपक्रिया समीकरण भी दीजिए। एथिलेमीन एसिटिक एसिड से कैसे प्राप्त किया जाता है, यह आपका क्वेश्चन। तो एथिलेमीन बनाने की प्रयोगशाला विधि, प्रोपेनामाइड पर ब्रोमीन तथा कास्टिक पोटास विलयन की क्रिया कराने पर एथिलेमीन बनता है। यह क्रिया हॉफमान ब्रोमाइड अपक्रिया द्वारा भी संपन्न होती है। ये अपक्रिया देखिए, इसके देखिए आगे निम्नलिखित, ये यहाँ पर देखिए ये आपकी अपक्रिया है। ये प्रोपेनामाइड को जब ब्रोमीन से अपक्रिया कराया जाता है तो प्रोपेनामाइड बनता है। के ओ एस एच बी आर से क्रिया करते हैं के बी आर बनता है। फिर ये आपका प्रोपेन, ये ब्रोमोप्रोपेनामाइड को के ओ एस से क्रिया करते हैं तो आइसोसाइनाइड बनता है, एथिल आइसोसाइनाइड। एथिल आइसोसाइनाइड को के ओ एस से क्रिया करते हैं तो एथिलेमीन प्राप्त होती है। ठीक है, ये प्रोपेनोमा propanamide B R two plus K four K O H ethylamine का निर्माण होता है। ठीक है, प्रयोगशाला में क्या होता है, गोल पेंदी वाले फ्लास्क में दो सौ, सॉरी बीस ग्राम प्रोपेनोमाइड और अट्ठारह ग्राम ब्रोमीन लेकर के ठंडा करते हैं। फिर इसमें दस प्रतिशत के ओ एच का दो सौ एम एल ब्लेंड मिलाते हैं। मिश्रण को जब तक हिलाते रहते हैं जब तक कि ब्रोमोप्रोपियोनामाइड के कारण पीले रंग का विलयन ना बन जाए। अब इसमें पचास प्रतिशत के ओ एच सौ मिलीलीटर विलयन पृथक्कारी क्यूब से डाल करके जल ऊष्मक पर साठ से सत्तर डिग्री सेल्सियस पर गर्म करते हैं, जिससे विलयन रंगहीन हो जाए। तद उसके बाद या तत्पश्चात फ्लास्क के द्रव का आसवन करते हैं, जिससे एथिलेमीन गैस निकलती है, जो ग्राही में रखे हुए एच से क्रिया करके एथिल एमीन हाइड्रोक्लोराइड का विलयन देती है। इसे तन के ओ एच विलयन के साथ क्रिया करा करके एथिल एमीन प्राप्त कर लेते हैं। भौतिक गुण देखिए, यह साधारण ताप पर अमोनिया जैसी गंध वाली एक रंगहीन गैस है। इसका क्वथनांक उन्नीस डिग्री सेल्सियस निम्न अल्फैटिक एमीन जल में विलेय है, क्योंकि ये जल के अणुओं के साथ हाइड्रोजन बंध बना सकती है तथा इसका जलीय विलयन क्षारीय होता है। रासायनिक गुण, क्षारकीय विलयन जल के साथ अपक्रिया, जल के साथ एथिल अमोनिया हाइड्रोक्साइड बनाता है जो क्षारक के क्षारक है तथा अमोनियम हाइड्रोक्साइड के साथ क्रिया करता है। ये एथिल एमीन एच से क्रिया करेगा, एथिल अमोनियम हाइड्रोक्साइड बनेगा। फिर देखिए अम्लों से क्रिया, एथिल एमीन एच से क्रिया करेगा, एथिल अमोनियम क्लोराइड बनेगा। यह लवणों का बनना है, युग्म लवणों का बनना है, एथिल एमीन एच और एक क्लोराइड से क्रिया करेगा, ठीक है, तो एथिल एमीन और क्लोराइड्स बनेगा। Ethyl amine H C L P T C L four से क्रिया करेगा तो क्या बनेगा आपका, एथिल एमीन क्लोरोप्लेटिनेट बनेगा, ठीक है। अगला कह रहा है ग्लूकोज का सूत्र बताइए। अगला क्वेश्चन है ग्लूकोज का सूत्र लिखिए, टालन अपकर्मक के साथ ग्लूकोज कैसे क्रिया करता है, समीकरण दीजिए। तो पहले आपको तो ग्लूकोज का सूत्र जानना होगा। तो देखिए ये ग्लूकोज का सूत्र है, ठीक है, ये आपका ग्लूकोज का सूत्र है। तो क्या है, C six H twelve O six आपका यही है ग्लूकोज का सूत्र, C six H twelve O six ये आपका ग्लूकोज है। अब देखिए इसके अपक्रिया टालन अपकर्मक पर देखिए, ग्लूकोज टालन अपकर्मक नाइट्रेट को सिल्वर दर्पण या सिल्वर के काले अवक्षेप से अपचयित कर दे कर देता है। देखिए ये ग्लूकोज है, जब इसमें टालन अपकर्मक अर्थात ए जी टू ओ के साथ में अपक्रिया कराया जाता है तो ग्लूकोनिक एसिड बनता है, ठीक है, और सिल्वर आपका अलग हो जाता है। समझ में बात। तो ग्लूकोज का टालन अपकर्मक है, ग्लूकोज का टालन अपकर्मक पर यह अपक्रिया ध्यान रखना इस चीज़ को, क्योंकि ये अपक्रिया आपको रजत दर्पण के निर्माण में भी प्रयोग किया जाता है। तो जो अपकर्मक है ये कई प्रकार से पूछा जा सकता है। तो ग्लूकोज का टलन अपकर्मक अपक्रिया यही है, ठीक है। ये देखिए ये ग्लूकोज है, जब ए जी टू ओ के साथ में जब क्रिया कराया जाता है तो ये आपका प्राप्त होता है, ठीक है। चलिए अगले क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। ये क्वथनांक का उन क्वथनांक का उन्नयन क्या होता है समझाइए। फिर कह रहा है कि ग्लूकोज के 12 ग्राम में 100 ग्राम जल में 12 ग्राम ग्लूकोज के 12 ग्राम को 100 ग्राम जल में घोला गया है, इस ब्लेंड का क्वथनांक कितना है, तो जल में केवी की गणना करना है आपको, ठीक है। बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है आपका। तो देखिए क्वथनांक में उन्नयन पहले पूछ रहा है कि क्वथनांक का उन्नयन किसे कहते हैं, तो ये आपका ये है किसी शुद्ध विलायक में अवाष्पशील विलेय को घोलने पर विलयन का वाष्पदाब कम हो जाता है, जिसके कारण विलयन का क्वथनांक बढ़ जाता है। किसी विलायक के किसी विलायक के क्वथनांक में उत्पन्न इस वृद्धि को विलायक के क्वथनांक में उन्नयन कहा जाता है, ठीक है। तो ये तो क्वथनांक का उन्नयन आपका कहलाएगा। अब अगला है ये आपका देखिए ग्राम आपको दिया हुआ, भार कितना दिया हुआ है, देखिए यहाँ पर 12 ग्राम ग्लूकोज है और सौ मिली सौ ग्राम जल में घोला गया है, ठीक है। तो ये देखिए 12 ग्राम आपका ग्लूकोज है और डब्लू का तो यहाँ ये विलेय है और ये विलायक है आपका 100 ग्राम जल है, ठीक है। इस और ये आपका एम है। डेल्टा टी बी बराबर ब्लैक का क्वथनांक माइनस ब्लैक का, विलयन का क्वथनांक माइनस ब्लैक का क्वथनांक, तो आपको दिया हुआ है। तो सौ पॉइंट थ्री फोर में से हंड्रेड घटा देंगे, कितना बचा zero point three four degree Celsius. K B का मान ज्ञात करना है आपको, ठीक है। तो आपका सूत्र क्या है, टी बी बराबर डेल्टा टी बी बराबर एक हज़ार गुणे के बी इंटू डब्लू बटे डेल्टा कैपिटल डब्लू गुणे स्मॉल एम। इस सूत्र पर रख दीजिए, इस सूत्र पर रखेंगे तो इसका मान आप रख देंगे, के बी का मान कितना है zero point three four, okay, delta T B का मान इतना है और आपका डब्लू का मान कितना है एक सौ और एम का मान वन एट्टी और आपका जो एक हज़ार नीचे चला आएगा तो एक हज़ार गुणे बारह, फिर इसको कैलकुलेट करेंगे आपका कितना आएगा जीरो पॉइंट फाइव वन और जल का मोलल उन्नयन स्थिरांक कितना हो जाएगा जीरो पॉइंट फाइव वन, ठीक है। चलिए अगले क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। देखिए ये क्वेश्चन है आपका, तो का खंड आपका हो गया, खा खंड, गा खंड और घा खंड। साम्य स्थिरांक एवं वेग स्थिरांक में अंतर आपको स्पष्ट करने हैं। संक्रमण धातु के अभिलक्षण बताने हैं, ये संक्रमण धातु क्यों कहलाते हैं, और घा खंड में है निम्नलिखित को उदाहरण से समझाइए, ये आपका क्वेश्चन है। ये देखिए इसमें से एक क्वेश्चन आपको लिया गया है, इसका आंसर ये है आपका, ये, ठीक है। ये क्वेश्चन है आपका, खूब मेहनत से पढ़ लीजिए, ठीक है। ये ठीक है। अगले क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। प्रथम कोट की क्रिया के लिए इसमें देखिए ये आपको दिया गया पचास सेकंड में सांद्रता प्रारंभिक की वेग कितनी होती है, तो ये आपका उसका मान हुआ कि आधी क्रिया के पूरा करने में समीकरण द्वारा व्यक्त होने में टी हाफ बराबर इतना आपका सूत्र ये है आपका। आप इसको कैलकुलेट करेंगे तो के का मान आपको निकल आएगा ये, ठीक है।
अगला देखिए, अगला क्वेश्चन, संक्रमण धातु से क्या समझते हैं? देखिए संक्रमण के लाक्षणिक गुण है ये, ये आपके संक्रमण धातु हैं। वह सभी धातुएं जो वह सभी धातुएं हैं क्योंकि इनके बाह्यतम कक्ष में या कोश में एक या दो इलेक्ट्रॉन हैं जिन्हें सरलतापूर्वक निकाल सकते हैं। ये धातुएं तन्य आघात वर्धनीय तथा ऊष्मा की ऊष्मा व विद्युत की सुचालक होती हैं। ये अन्य धातुओं के साथ संयोग करके मिश्र धातु बनाती हैं, ठीक है। तो ये आपका बहुत ही इंपॉर्टेंट है ये, ठीक है। अगला क्वेश्चन देखें, या इसको इस तरह से पूछा जा सकता है, संक्रमण तत्व किसे कहते हैं? वह तो जिनमें इलेक्ट्रॉन उपांतित ऊर्जा स्तरों के डी कक्षकों में भरे जाते हैं, प्रवेश करते हैं, डी कक्षक डी ब्लॉक के तत्व कहलाते हैं। एस पी डी मध्य में रखे जाते हैं, इसलिए इन्हें क्या कहते हैं? संक्रमण का चुंबकीय गुण इसके देखने आपके संक्रमण तत्व और आयन अयुग्मित इलेक्ट्रॉनों की उपस्थिति के कारण अणुचुंबकीय गुण परिलक्षित करते हैं तथा युग्मित इलेक्ट्रॉनों के कारण संक्रमण तत्व प्रतिचुंबकीय गुण परिलक्षित करते हैं। ये चुंबकीय आघूर्ण बराबर ये आपका, ठीक है। ये देख लीजिए, बड़ा ही इंपॉर्टेंट है आपका, ठीक है। अगला क्वेश्चन देखिए, यहाँ पर इसका आंसर ये भी है, एम एन द्वारा प्लस सात ऑक्सीकरण अवस्था एम एन ओ टू में दिखाई गई है, ठीक है। अगला क्वेश्चन है आपका ये उपसंयोजन संख्या क्या है समझाइए और उपसंयोजन यौगिक के चुंबकीय गुण। तो उपसंयोजन संख्या को ये देखिए, धातु आयन से जुड़े जुड़े हुए दाता परमाणु की संख्या उपसंयोजन संख्या कहलाती है, ठीक है। धातु आयन से जुड़े हुए दाता परमाणु की संख्या को उपसंयोजन, जैसे आपको दिया गया है, मान लीजिए ये क्वेश्चन है तो इसका उदाहरण ये है, ये C O N H N H three C L two में सी ओ उपसंयोजन संख्या है, सी ओ क्या है? उपसंयोजन संख्या है, ठीक है। संकुल C U C U N H three का होल फोर सी ओ फोर में कॉपर की ऑक्सीकरण संख्या निम्न प्रकार से ज्ञात की जा सकती है। माना कॉपर की ऑक्सीकरण संख्या ये है तो आप इसका इसका ऑक्सीकरण संख्या आराम से निकाल सकते हैं, ठीक है। ये अगला क्वेश्चन कर रहा है उपसंयोजन के चुंबकीय गुण। तो आपकी आपका चुंबकीय गुण हो गया, अयुग्मित इलेक्ट्रॉन युक्त उपसंयोजक यौगिक अनुचुंबकीय होते हैं, जबकि जबकि युग्मित इलेक्ट्रॉन वाले उपसंयोजक यौगिक प्रतिचुंबकीय होते हैं, ठीक है। ये अगला क्वेश्चन देखें। अगला क्वेश्चन कह रहा है कि प्रयोगशाला में सल्फर डाइऑक्साइड के बनाने की विधि लिखिए और इसके प्रमुख गुण एवं उपयोग लिखिए। प्रयोगशाला में सल्फर डाइऑक्साइड यानी एस ओ टू बनाने की विधि, तो देखिए सल्फर डाइऑक्साइड बनाने की विधि ये देखिए, प्रयोगशाला में सोडियम सल्फाइट व सांद्र सल्फ्यूरिक अम्ल की अपक्रिया द्वारा प्राप्त करते हैं। देखिए सोडियम सल्फाइट है, सांद्र एच टू एस ओ फोर के साथ में अपक्रिया करते हैं तो आपका सल्फर डाइऑक्साइड प्राप्त होता है। ठीक है, एक गोल पेंदी के फ्लास्क में तांबे के छलन को लेकर के उपकरण को इस तरह से सजाते हैं, जिसके पश्चात शीतलन कीप की सहायता से फ्लास्क में इतना सल्फ्यूरिक अम्ल डालते हैं जिससे कि शीतल कीप का निचला सिरा अम्ल में डूब जाए। फ्लास्क को गर्म करने पर सल्फर डाइऑक्साइड गैस बनती है। इससे सल, सांद्र सल्फ्यूरिक अम्ल के भरे फ्लास्क में प्रवाहित करने पर इसमें उपस्थित नमी अवशोषित हो जाती है। अंत में शुष्क गैस को वायु के ऊपरमुखी द्वारा एकत्रित कर लेते हैं। ठीक है, ये है आपके बनाने की विधि। और ये देखिए आपका ये ये आपका अपैरेटस है, उपकरण है, देखिए ये। ठीक है, ये देखिए नामकरण करना होगा आपको और ऐसे नामकरण करके आपको बनाने होते हैं। अब देखिए रासायनिक समीकरण, देखिए सल्फर डाइऑक्साइड पोटेशियम परमैंगनेट से क्रिया करता है तो मैंगनीज सल्फेट बनता है। क्या बनता है? मैंगनीज सल्फेट। ठीक है, सल्फर डाइऑक्साइड को चूने के पानी के साथ में क्रिया कराते हैं, ये C O two C O C A O H का होल ट्वाइस के साथ में क्रिया कराते हैं तो आपका सी एस ओ थ्री बनता है। ठीक है, ये क्रिया होती है, ये क्रिया आपके लिए बहुत इंपॉर्टेंट है, इसको आप रट लीजिएगा। ठीक है, चलिए फिर कह रहा है एक क्वेश्चन और इसमें कह रहा था, देखिए इसमें एक क्वेश्चन और है यहाँ पर अथवा करके है, निम्नलिखित को कारण से समझाइए। एच टू ओ सामान्य ताप पर द्रव है तथा एच टू एस गैस है, ये आपको बताना है। तो यहाँ पर देखिए इसका आंसर ये है कि H two S H two O अणु अंतराणविक हाइड्रोजन बंधों से जुड़े होते हैं और एच टू एस में हाइड्रोजन बंध नहीं होते हैं, नहीं बनाता, क्योंकि सल्फर की तुलना में ऑक्सीजन अधिक विद्युत तथा आकार में छोटा होता है, इसलिए एच टू ओ एक द्रव है जबकि एच टू एस गैस है। ठीक है, ये आपका आंसर होगा। ठीक है, तो ये बहुत ही इंपॉर्टेंट है। फिर मिलते हैं आपको अगले वीडियो में। ठीक है, तब तक आप पढ़ते रहें।